बुट मॉर्निंग 12 ट्राप स्टुडेंट्स बिटा एंटिहाइट टीटोंग एसिड चैप्टर नॉम्बर 12 और वो चल रहा है आपका और आप पढ़ रहे हो है ना तो अब अपन नुक्लियोफिलिक एडिशन रियक्शन के नेक्स टॉपिक पे चल रहे हैं और नेक्स आपस देखी समझाया था जैसे एडिशन ऑफ एट्सीन दूसरा कराया था एडिशन ऑफ सोडियम हैड्रोजन सल्फाइट थर्ड हमने उसी में एग्जामपल देख बताया था एडिशन ऑफ ग्रिग्हां रियर्जेंट और यह आपके बहुत सारे हाँ एडिशन ऑफ एल्क एडिशन ऑफ एडिशन से कैसे रियक्शन करते हैं तो देख उड़ा सबसर पहने तो अमोनिया डैलिवेटिशन की बारे को हम पढ़ लेके उसकी बारे मेकिनेस पढ़ेंगे ठीक है अमोनिया पता आपको NH3 बिलकुल NH3 आपका अमोनिया है यानि तीन हाइड्रोजन है आपका इसका एक खीर्ब दों कोके और अल अलकायल को पते निलांता है यह बने में गानांता है आपका अलकायल अमोनिया उसकी ड्यामोनिया का ही तैगायल कपील है अलकायल अमोनिया है? तो बद्क्तरिशन की ये मु कर दो भिया मुद्दा, और इसका एकच उतके, OH को आद जल घड होकी, तो प्रोट्स्य को दो आएक yin न, हइड Amazon akadram अब 8 मिया तिलम नब्लियक से एक हीड रेवस के साथ हे लाकेbok अगर चुमत के साथ रेवस के साथ रेजे हकि acting तो यहाँ पर आयज डिस्ट्के estrut पर युथ पर बनीगा जरनाक में ऎक्या न करो रेज सोर्प आयल अज को देनम है अजनी तो तो तेन अमोनिया derivative आपको वसमय पर होंगे, जो अमोनिया से बनते हैं जिसमें एक हाइड्रोजन को displace करके वो group attach होता है, जिसमें इसमें हाईड्रोजन को displace करके, एलकाय को attach होता है, इस वाल्गाय लमाईट, ठीक है, तो 3 ammonia derivative आपके सामय यहां मैंने रखे हैं, कौन-कौन से आपस बोलेट, algyra-mine, hydroxy-mine, hyrasin हम पें एंटी एक्षिंश करवाउंगे आपके सामय लेकिन उसमें पहले और अभी तरह हम ammonia derivative के साथ में इत्रेस करेंगे तो यहां पर हम उसके बारे में बास करें देखो, तीन अमोनिया डेवेटिल हो गए, अब आगी का देखना, अगर यह अमोनिया रूप है राथ का, और यह तो इसके साथ आपके अटाच हो जागा तर्थ इस को हटाजें यह गरूप आको इसरों हुआध यह गुरूप आपके अटाच मोहने का देखो इसे संग है आपके यह, यह है निर्गना इसे भीक का और यह है ने आपके हैं यह से तो इस दिए बोलेंगे PIM Italian ...पनाई अमाइट, तो इसको हम और अच्छी से लिखें छेएं NH2, NH, यह, आपको बता हमें, NH2, NH2 is hydrazine, अभी लग लग बिना हैं, लेकिन इसका एक H लगा दें, अब यह गूप लगा दें, तो यह गूप कॉन सा टेंच होगें, आपका, फिनायल hydrazine, तो कैसे बनेगा अमोनिया derivative, यह सुना, फिनायल hydrazine, कैसे बना, उसको देंगा, NH2, NH, C6H5 is known as, फिनायल hydrazine, अब यह कैसे बनता है, उसके लिए में आपको सामें सुझाती हूँ, किस तरह से आपको बनाता है, इस H को बटाते हैं, इस गूप को अटेच करणा, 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 तो य यह बनेगा, NH2, NH, यह हाइड्रेजीन और यह फिनायल, तो क्या हो जाएगा हो जाएगा, फिनायल, हाइड्रेजीन, आया सकूप, आचा, अब आगे बनाना है, 2-4, डालनाइट और फिनायल हाइड्रेजीन, तो वह कैसे करता है, यह देखो, H, N, H, Ammonia, सब को पता है, Ammonia को, इसके साथ यह गूप अटेच करणा, 2-4 पिनायल, यह गूप अटेच करणा, तो इसको हटा देखो, तो हमारा प्रोडेक्ट से बनेगा, तो यह बनेगा, देखो, बनके सब अमोनिया से ध्यान रखना, अमोनिया था एक हटके, और यह ग अटेच होडा है, तो देखो कैसे है, N, H2, N, H, N, O, 2, N, O, its name, 2, 4, D, I, Pro, Sinai, Hydra, Z, E, किक है, और लास्ट जो अटेच करणा है, यह बनता है, वो यह बनता है, H, N, H, और इसके रियक्शन बनाते हैं, हाँ किस ग्रूप से, यह बनता है, N, H2, N, H, C, O, N, H2, this is called, सेमी कारवाजान, इसे बोलते हैं, सेमी कारवाजान, सेमी कारवेजान, सेमी कारवेजान, यहां तक आपको अमोनिया लाइटिक समझ में आजाने चाहिए, और अगर याद की नहीं हो, तो आप इसी ली आ रहा हैं से याद कर लो, इसे हाइड्रेजिन का फोर्मुला है, सेमी को अधन के विलाइटिक फिनाय लगा दो, फिनाय हीड्रेजिन होता हैं, मैं बोलू, टू-फोर डालाइट्रो फिनाय है हाइड्रेजिन, तो यह हाद्रेजिन में 2-4 पे डालाइटिक लाइटू तो यहां आपको, अमोनिया डेरीवेटिक तो समझ आपको, अब देख सेट्ट अमों रिवेटिवेटिवेटिवें नहीं नहीं फुर्थ आपका नहीं नहीं एक और रह गया है ये वाला NH2, सुरी पहों रहे हैं, फोरा साउपढ़े हैं, तो भी करें NH2, NH2, यहीं हीड्रेजी और लास्ट है हमारा NH2, NH, CO, NH2 तुद देखो, एने स्टूट्रूट कॉमन है, है न, दिखरा रहा है, यानि इसका एक एज हटके ये ग्रूप आगे है, वन, ये वाल, ये वाल, ये वाल, ये, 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 आपको सामने, इन ग्रूप को मैं कमाई ली, अभी मैं मैं में गानीलिम समझ लूंगी आपको, इन ग् तो, एन्स्टी जैर होने के ये कमाई ली, अब जैर में कोई भी हो सकता है, ग्रूप आपको भोले तो मैंने इसको लोला Eğerड, यानि एन्स्टी ग्रूप सब्में कॉमन है और जैर ग्रूप कोई भी होसकता है, जिसकी मैं कमाई भ्रूप रैक्शन करव mãं, ठीक है, आपके कि किस तरह से Ammonia Deligatives बनते हैं यह समझ में आगया होगा वापस बोलूँ जैड यह ग्रूप है यह ग्रूप को भी हो सकता है जो मैं अलग अलग बोलने से चाहे कमाई ली मैंने जैड ग्रूप ले लिया अब लेगो हुमारे समय यहां पर टॉपिक करते हैं मेकनिस्स सुम्जात है कि कार्बोनाय ग्रूप से अमोनिय डेलिविटिप्स कैसे रियक्शन करते हैं तो जब कार्बोनाय ग्रूप से अमोनिय डेलिविटिप्स रियक्शन करते हैं तो वो एसिडिक मीडियम में करते हैं है न, pH कंप होती है, और pH कंप होती है, मतलब वो acidic medium होता है, h plus i liberate होती है, h plus i की presence में तार्गोमेल गुप पहले h plus i से react करता है, और यह यहाँ इसके पास electron की deficiency होनी निपा रहा है, इसका एक electron pair ही ले लेता है, तो देखो इसमें एक electron pair ले लिया, bond बना लिया, अब oxygen के पास, दो लोन pair की, दिखें है आपको, एक हाइड ले ले लिया, तो बोलों यह positive charge जबलब होगा यह नहीं होगा, क्योंकि oxygen के पास दो लोन pair थे और अब एक लोन pair रह गया, ठीक है, oxygen is more electron negative, यह भी है, यह अपने उपर कभी भी positive charge नहीं रहने दिता, तो यह क्या किता है, पाई ल लोन pair शिप्त कर लेता ऐसे, तो यहां पर positive charge जबलब होता है, यह लोन pair shift हो जाएगे, यह positive charge जबलब होगा देख सके है, इस प्लीप सभ्ण सभा मुखा की यहां रते है, और next देखने है, आम उन्हें derivative से कैसे reaction करता है, कहने का मतला, कल भी मैंने वीडियो में बता रहता है आप acidic medium की presence जब होती है, तो carbon पे positive charge जबलब करता है, carbon पे electrophilicity increase करता है, तो carbon पे जो electrophilicity increase हो गई, ठीक है, तो अब यहां पे यह nuclear file की तरह भी में बखर रहा हूं, यह negative, Z को कुछ भी हो सकता है, मैंने आपको बताया, OH को, R को, ठीक है, NH को कुछ भी हो सकता है, मैंने अड nucleophile है, nucleophile, sorry, nucleophile 5, और यह जो यहां तो आपका है, electro 5, ठीक है, और आपको बताई, electron connection है, यह electron rich है, तो यहां पे attack करेगा, attack करने के बाद यह picture हमारे सामने आती है, इसमें आपना long pair इसको दे दिया, यह इसमें आपना long pair इसको दे दिया, तो बोलें, इसका long pair गया न, carbon को देन इसमें से इदर देख सकते हैं, तो यहां कैसा charge अपक होगा, positive, ठीक है, फिर मैंने का, electron negative element, oxygen हो, चाहे nitrogen हो, चाहे nitrogen हो, कभी भी अपने उपर positive charge नहीं रहने दे, उनकी tendency होती, electron अपनी side shift कर लेगी, तो यह electron सो अपनी side shift कर लेगी, यह जब electron सो अपनी side shift कर लेगी, तो यह born- continuous हो जाएगा, ठीक है, बॉल्ट कीश होने से h plus sign, निकल जाएगे, यही h plus sign आगे, यही h plus sign आगे, यही हो start लेगी, यहां से h plus sign गए, अब यह फिचर लेगी, हम यहां देखे हैं, कि nitrogen more electron negative है, सबसे बहले, oxygen more electron negative है, यह shared electron को अपनी side shift करता है, तो जैसे shared electron को अपनी side shift करेग तो carbon पर charge दो होगा, carbon nitrogen से लेगा, nitrogen इस से लेगा, तो यह bond last में, इस pressure के कारएग, यह bond weak हो जाएगा, और bond weak होने के कारएग, निकां से कौन से हाँ रिपरेट होंगे, H plus, और यह लक्टोंच लेके, यहां से कौन से हाँ रिपरेट रहेगा, H और OH, H और OH आइं से क्या निकलेगा, water molecule और यह product आपका remaining रहेगा, CNZ, H निकल गया, OH निकल गया, बचा गया आपका CNZ, यह आपका last product बचेगा, ठीक है, फिर दुबादा से बतारी हूं, क्योंकि mechanism समझना बहुत ज़रूरी है, और समझ के आना चाहिए, ammonia derivative अब नहीं ठीक है, ammonia derivatives को हमने कमाई ली रिख लिया है, NS2, Z, ठीक, Z में कोई भी group हो सकता है, ठीक है, और यहाँ लोगों के बता है, ऐसे कि media में connection होगी, तो carbon man group जैसे हैं से science react करेगा, यहाँ positive charge जबलब होगा, देख रहे हो, यह आपकर positive charge जबलब ही होने देगा, पाई लग तो shift करे यहाँ positive, तो यह कैसे behavior करता है, इलेक्ट्रोफाइल और अमोनिया derivative, नुक्लियोफाइल की तरफ जबलब होगा, अटेर कर देगा, अटेर कर दिया, अटेर कर दिया, अटेर करने से नाइड्रोजन ने अपना लोग में इसको दे लिया, बिल्कुल, तो यहाँ पे क्या सचा आप से सायं कि प्रेट होगे, यह से सायं, से रियक्षम में काम के हमां आगे देक तो फॉस्स रहाएं, बचाए यहाँ हमारी संथा, आपको अटाया, और यहाँ प्रोडियो ने इनवर्ट्रों शिर्ट करता है, तो लास्स पे पेड़ बढ़ेगा, और यह यहाँ से ओहने तो यह मेगेरेस्ट है, इसमें इतना दुबराने की विपात दीए, हम कैसे Ammonia derivative गूंगेंगें Ammonia derivative बहुत इसली होती है, वह जहित इस तरह से होती है सबसे पहले मैं आपको reaction कराती हूँ hydroxyl amine से तो इसका ammonia derivative में तो first ammonia derivative में लेएू from hydroxyl amine और hydroxyl amine को formula आपके सामने है तो मैं anti-hide और ketone की से reaction करांगी तो देखो यह anti-hide लेगा anti-hide और ketone में हम डायक की परादी है तो हम इस तरहे लिख जेते हैं तो आपको बहुत बहुत लंगा पड़ेगा तो नहीं हम लिख जेते हैं और acidic media में है तो H-glacine में है की presence में है आपको इस water molecule remove कर दो sub-product बहुत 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 और लास्ट में यह जेते हैं यह जेर हो कहाँ है? C-N-Gel this is called auxine यह है auxine, auxine का करते हैं की reaction किसे कराते है? hydroxyl amine से, तो देखो जिसे मालों मैंने लेया यह यह जेते हैं यह जेते हैं यह जेते हैं यह जेते हैं इसकी reaction कराते हैं hydroxyl amine or acidic medium तो आपको पता है और दो माली के लिवारा बार्ट इस तरह बना लिए आखो तो बना CS3 CH N और A इस इस कॉल Ethenal Oxine क्या हो लेंगे इसको? Ethenal Oxine अच्छा यह तो आपको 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 बना के लिए यह propanone है आपके साहँ और इसकी reaction मैं hydroxyl amine से करा लिए यहां से water निगल गया है तो अब बना यहां से water निगल गया है तो अब बना इस इस कॉल्ड प्रोपेन नौर Oxine आप देखो जो हम ले रहे हैं compound hydroxyl amine reaction कराई water molecule को remove करता हूँ और जो आप एडि करोगे तो compound बनेगा यहां प्रोपेनल का Oxine बन जाएगा इस पर ऐसे एक आपको रेक्शन सुमेंगा है hydroxyl amine से देखो आप दूसरी में करावी तो यहां पर इसको देख ना दूसरा amonia derivative में आपके सामने लेगें hydroxyl from hydroxyl देखो ammonia derivative number 2 from hydroxyl 4 हए गलम को tempo 23 हाट जीर हुआ हाट गाटिर लिए को दाना है ना? Ns2 और Ns2 में भी helps एज़िए आप एज़ी हम गरते के शीए Completely हमेरे को under sophisticated & ऑलम आपको पर दाए 정도로 सैने n Jak तो product बना CS3, C, H, double bond N, NH2 और साथ में water पिछली रेक्षिं में मैं नहीं खाता हूं भी समझ लेना water भाली क्यों है This is called E-K-Null Hydrazine से बना Hydrazine सबस्के यह बना हमारा E-K-Null Hydrazine से जान बना है हमने Hydrazine किया यह हमारा Hydrazine है अब यह हमने लिया E-K-Null Product बना है ठीक है? Ketone से बनाना है सेम बनेगा Ketone से कैसे? प्रॉपे नौने लोगे आप जो भी लेना चाहते हूं कुले सब्सक्राइब लोगे लोगे इसके लिया कराना इसके करा दिया हो Acidic medium है ही है बना क्या निकलेगा? बताओ आपको बता है Water by product निकलेगा तो water निकलेगा आप जो बना वो है This is called Propanone Hydrazone यह आपका Propanone Hydrazone तो दो अर्वोन यह डेरियोटिवसिन रेक्शन कराई था अब थार्ड रेक्शन कराने होगे वह है आपके सामने थार्ड रेक्शन में ले रहे हूं यह देखो from Phenyl Hydrazone Phenyl Hydrazone Phenyl Hydrazone यह होता आपको पता देखो NH2 double bond NH2 यह होता न इसका edge हटाके यह आप Phenyl Group लगा लगा that is stored Phenyl Hydrazine sorry तो हम इसको भी Phenyl Hydrazine दलबट कर सकते हैं क्या करना होगा edge हटाके Phenyl Hydrazine अब यह Hydrazine की जाए क्या हो गया Phenyl Hydrazine हो गया Water molecule remove करोगे तो यह को और edge कर दो अब इसका नाम क्या हुआ Ethinal Phenyl Hydrazine Phenyl Hydrazine Phenyl Hydrazine Phenyl Hydrazine हो गया Phenyl Hydrazine हो गया Phenyl Hydrazine हो गया तो हम इससे भी करा सकते हैं आपो लों यहां क्या करना पड़ेगा अगर हम करें इसका नाम क्या है Phenyl Hydrazine जैसे हम नहीं आप क्या यह बन गया अब इसका नाम क्या है Propanol क्या एड़ेगाना पर दो इसमे Phenyl Hydrazine Phenyl Hydrazine तो बोलब तीन अपोनिया डाइवेटिक से रेक्षन पूल यह नहीं हो गई अब अगला आपोनिया डाइवेटिक देखें तो हमारे सामरे यह है 2,4-DNP 2,4-DNP और 2,4-DNP का पूरा नाम है 2,4-DNP 2,4-DNP तो वो कैसे करता है वो देखो 2,4-DNP वापस बोल रेक्षन 2,4-DNP 2,4-DNP कैसे हमें आपो Hydrazine का यह फोलाओता है NH2 वो दाया आपका यह Hydrazine है अब 2,4-DNP अब 2,4-DNP तो देखो कैसे करेंगे 1,4-DNP अब 2,4-DNP यहां पे 2 पे आपका आपका और 4 पे आपका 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 सेम वोल मेकनिस्म होगा लेकित अमोनियाट अबिटिम डिफरेंट है तो मैं आपका यह इतने आपका और इसकी लेश्ट कराई मैंने इससे बिफिन इसने करादी और कॉन से पीशिये पे कराते पच्छों एच प्लस मीटियों यह पता आपको क्योंकि यह इलेक्ट्रोफिलिसी इंप्लीज कर देता है कारबन पे कारबन से टैच हो जाता है जैसे यह होगा पार प्रोट्रोट्ट्ट मिकालों तो बाटर मॉलीट्यू इंप्लीज कर दिया है अब क्या होगा CS3 CH double O N NH NO2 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 Its name E K9 Null Reactant Ethan Null है Ethan Null तो रहे नहीं जाएगा Ethan Null 2-4 Dyanide-4 K9 Hydrate-Zone तो यह आपर प्रोट्रोट्रोट्रोट्रोट्रोट बन गया हो अब बात आपी है semi-carbazide से कैसे reaction होती है semi-carbazide का form में लेखते हैं तो मैं इसको रख कर देती हूँ वो चैस्क्रिफ है वो देखो कैसे है तेपर देखना अब देखो अब देखो semi-carbazide और उसका फरुका है ये देखो NH2 NH CO N this is semi-carbazide कैसे reaction होगी एक दुद्धा रखना इसमें दोनों side NH2 ग्रूप रहे फिर भी हम size reaction कराते हैं जह हम दोने हैं इस size reaction कराते हैं इसका reason है समझाऊंगी लेकिर अभी आप इखो इस से रखोता तो CS3C H अब लगों को react with NH2 NH CO NH2 water molecule अब लगों हो जाएगा ठीकर तो प्रॉट इपनेगा आपका CS3C H दब लगों N NH CO NH2 PLUS H2 इसकाँ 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 सेमी कार्वे जोन इसकाँ इसकाँ सेमी कार्वे से सौन यह आपका प्रॉटेक्ट बहेगा ठीक है अब यहां तक ammonia derivatives की reaction आपको समझा दिये सबसे पहले मैंने ammonia derivative आपको बताए फिर उसके बाद मैंने mechanism समझाया कि किस तरह से reaction होती हला कि हम प्रन ले mechanism के समझ में आना जै कि इस तरह से होगा हर बार इतना लंबा पॉसिबल नहीं है फिर हमने एक-एक ammonia derivative को थेखके यहां पे reaction की है उम्मीद है यह आपको वीडियो पसंद आया होगा अब सेमी कार्बाजाइड में हम reaction हमेशा दो नाइट्रोजन है उस साइज से ही क्यूक लाते हैं इसका reason मैं ने इस वीडियो में आपको समझाऊंगी ठीक है ठीक है